देश बेरोजगारी से परेशान है और बीजेपी सरकार लोगों की और गरीबों की जीविका पर प्रहार कर रही है। मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार आते ही एक्शन में आ गए हैं, वहां के mohan yadav सीएम एक्शन में आ गए हैं। नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं national dastak। लोगों का कहना है कि डायरेक्टर जैसे निर्देश देता है उसी तरीके से एक्टर काम करता है और ये दिखाई दे रहा है। बीजेपी की सरकार जिस तरीके से काम करती है, चाहे वो कोई भी हो, दलित आदिवासी कोई भी हो, काम वही करता है जो बीजेपी के आला कमान आदेश देते हैं। और मध्य प्रदेश हो चाहे राजस्थान हो और छत्तीसगढ़ हो, सारे जगह पे एक्शन सेम हो रहा है। वहां पर मध्य प्रदेश में रास्तों पर जिस तरीके से मांसाहार जो बेचे जा रहे थे, अंडे, म-, मीट, मछली बेचे जा रहे थे, उन सभी ठेलों को, उनके सारे सामान को जब्त कर लिया गया है। तीन दिन पहले सीएम ने आदेश दिए थे अधिकारियों को कि इन सभी ठेलों को वहां से हटा दिया जाए, जिसके लिए बरसों से जो कारोबारी वहां पर दुकान लगा रहे हैं, अपने ठेले लगा रहे हैं, उन्होंने हटने से इनकार कर दिया। वो साफ कह रहे हैं कि हम बरसों से यहीं पे हैं, हम एकाएक कहाँ चले जाएं, रातों रात हम क्या करें, हम अपने घर कैसे चलाएंगे। लेकिन उसके बाद अधिकारियों ने एक्शन दिखाया, सीएम ने एक्शन दिखाया और उनके सारे सामान को जब्त कर लिया गया है। इतना ही नहीं, उन्हें तीस-तीस हजार रुपये उनसे वसूली भी की गई है, क्योंकि उन्होंने मापदंडों का ध्यान नहीं रखा, मापदंडों का पालन नहीं किया। तो सवाल उन्हीं से है कि मध्य प्रदेश में क्या किसी और की सरकार थी, आप ही की सरकार थी, तो पहले आपको यह ध्यान क्यों नहीं आया कि वो मापदंडों का पालन नहीं कर रहे हैं? उनसे आपने पहले मापदंडों का पालन क्यों नहीं करवाया? एकाएक सरकार बदलते ही, सीएम बदलते ही आपको क्या बहाना मिल गया उन्हें रातों रात बेरोजगार कर देने के लिए? जहां एक तरफ बेरोजगारी से पूरा देश जूझ रहा है, युवा जूझ रहे हैं, परेशान है, रोजगार के खातिर ही संसद में जो सुरक्षा की चूक कही जा रही है, रोजगार की खातिर ही वो युवा सदन में घुस गए थे। भले उसको जो भी कहा जाए, हम भी उसको जस्टिफाई नहीं कर रहे हैं, वो गलत एक्शन है, लेकिन उनकी पीड़ा समझिए, वो किस हद तक परेशान थे कि वो सदन में घुसकर अपनी आवाज उठा रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि जंतर मंतर और यहाँ रामलीला मैदान में बैठने से तो कुछ हो नहीं रहा, ना तो मीडिया उनकी खबर चलाती है, ना सरकार उनकी आवाज सुनती है। तो उन्होंने एक लास्ट उन्हें रास्ता दिखा और वो सदन में घुस गए और अपनी आवाज को जो है उन्होंने मीडिया में बुलंद किया, सरकार तक पहुंचाने की कोशिश की, क्योंकि उनके पास रास्ता नहीं था। हम इसे नहीं कह रहे कि ये सही है, लेकिन जो उनके पास रास्ता छोड़ा गया वो वही कर रहे हैं। और वही हालत जो है मध्य प्रदेश में कई लोगों के साथ जो है रातों रात उनके ठेले को हटा दिया गया है, जब्त कर लिया गया है सामानों को। अब वो क्या करेंगे, ये एक बड़ा सवाल है। इसको लेकर ट्विटर पर लगातार अपनी लोग प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। दिलीप मंडल जो सीनियर जर्नलिस्ट है वो लिखते हैं, सड़क किनारे जलेबी और पोहे, कटे फल और गन्ने के रस पर मक्खियों का भिनभिनाना हाइजेनिक है, स्वास्थ्यवर्धक है। दुकान में रखे खुले गुड़ पर मक्खी बैठना भी ठीक है। एक ही तेल में नया तेल मिलाकर सात सौवीं बार समोसा तलना स्वास्थ्यप्रद है। नाले के पानी से सब्जी धोकर बेचना स्वास्थ्यवर्धक है। पर मध्य प्रदेश की नई सरकार के अनुसार सड़क किनारे अंडा बेचना अनहाइजेनिक है, अस्वास्थ्य कार्य है। ये एक वो कटाक्ष के तौर पर वो लिख रहे हैं। ये करके लाखों बेरोजगार किए जा रहे हैं, लाखों लोगों को मध्य प्रदेश में और बीजेपी शासित राज्यों में लाखों लोगों को बेरोजगार किया जा रहा है। वो कहते हैं सरकार अलग से मांस मछली की सुंदर स्टॉल लगाए और लोगों को दे, क्योंकि जो हवाला दिया गया है उससे वो, वो बताया जा रहा है कि वहां साफ सफाई कराई जाएगी, गंदगी फैल रही है, इसलिए वो स्टॉल को हटा रहे हैं और उन्हें जब्त किया जा रहा है। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि साफ सुंदर स्टॉल बनाकर सरकार उन्हें दे दे ताकि वो अपना जो है रोजगार, जो अपनी जीविका है वो चला सके, अपना घर चला सके। आगे लिखते हैं कि अंडे तो हर जगह बिकनी चाहिए क्योंकि उस पर मक्खी नहीं लगती, उस पर मक्खी नहीं बैठते हैं। ये जो है सीनियर जर्नलिस्ट की राय है और उसके साथ साथ एक सवाल भी है। उसी पर लोगों की प्रतिक्रिया भी सुन लीजिए। दोनों ही तरफ के लोगों ने प्रतिक्रिया दी है, चाहे वो आरएसएस के सोच वाले लोग हों या इस बेरोजगारी को देखने वाले लोग हों, सभी लोगों ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया दी है। मैंने तो पहले ही कह दिया था, एक्टर कोई भी हो, एक्शन तो डायरेक्टर के अनुसार ही करेगा। वही हुआ। राजस्थान में स्वर्ण मुख्यमंत्री है और मध्य प्रदेश में ओबीसी का मुख्यमंत्री है। दोनों जगह एक्शन सेम हो रहे हैं क्योंकि डायरेक्टर सेम है। वहीं शिवराज यादव लिखते हैं, समझ में नहीं आता ये पॉलिटिशियन को विकास के लिए यही मुद्दा मिला था क्या। आगे लिखती हैं शिवानी वर्मा है, वो लिखती हैं, वो उन्होंने कोट किया है एक लाइन, हिंदू राष्ट्र की सोच एक पागलपन है, धर्मनिरपेक्षता ही भारत की आत्मा है। ये सर, सरदार वल्लभ भाई की जो लाइन है उसे कोट कर उन्होंने लिखा है। आगे जो है डिलक्स रॉय लिखते हैं, होटल वाले बिजनेसमैन के मुनाफे को ध्यान रखते हुए गरीबों के पैर पर छोटी सी कुल्हाड़ी चलाई गई है। इससे मध्य प्रदेश के दुकानदार सलमा की चूड़ी टाइट होते देख खुशी हो रही है। मुस्कुराइए, गरीबों को गरीबी दुगनी हो जाएगी।
अब जो है बीजेपी की सरकार आने के बाद गरीबों की गरीबी दुगनी हो जाएगी, ये वो कटाक्ष के रूप में बता रहे हैं। वहीं अशोक पटेल लिखते हैं, बहुत ही शानदार तरीके से आपने इन्हें आईना दिखाया है। सीएम साहब mohan yadav जी लगता है अभी से मुद्दा विहीन हो गए हैं, उनके पास मुद्दा नहीं है। प्राथमिकता पर इसे शैक्षिक सुधार करना चाहिए, शिक्षकों की भर्ती करानी चाहिए, स्कूलों की बिल्डिंग सुधार कराएं, शिक्षा पर फोकस की जाए, बहुत सारी चीजें अपने आप ठीक हो जाएगी। अगर इतना ध्यान शिक्षा व्यवस्था पर दी जाती, बेरोजगारों के युवाओं को रोजगार पर दिए जाते तो थोड़ा देश की हालात और राज्यों की स्थिति थोड़ी बेहतर होती, ये उन्हें बताने की कोशिश की जा रही है। लेकिन बीजेपी का एजेंडा है, एक्शन में आते ही मुसलमानों पर ताबड़तोड़ हमला किया जाता है, क्योंकि पता है ये नॉनवेज का व्यवसाय जो है, मांसाहार का व्यवसाय एक समुदाय करता है और इससे तमाम मुसलमान जो है वो रातों रात बेरोजगार हो जाएंगे, उनके पास खाने को खाना नहीं होगा और एकदम से एक झटके में उनके ऊपर बुलडोजर चला दिया जाता है। तमाम ऐसी चीजें हैं। वहां के गरीब जो है, आ, नगर पालिका वाले भी अपनी बयान दे रहे हैं, उसमें कह रहे हैं कि गरीबों से गरीबों के ऊपर बुलडोजर चलवाया जा रहा है, हमसे इनके घर तोड़ने के लिए और अतिक्रमण हटाने के लिए कहा जा रहा है और इससे हमें दुख हो रहा है। वहां के नगर पालिका वाले जो, अ, वहां के, अ, उनकी जो स्टॉल हटा रहे हैं वो ही ऐसा कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमें दुख हो रहा है क्योंकि एक गरीब से दूसरे गरीब का घर उजाड़ने को कहा जा रहा है और ये हमें देखकर महसूस हो रहा है। ये भी ट्विटर पर इन सारी चीजों का जिक्र हो रहा है। आगे जो है वीपी लिखते हैं, महंगाई और बेरोजगारी चरम पर है, ट्रेन में टिकट नहीं मिल पा रहा है, देर से चलती है ट्रेन, बिना मैनेजमेंट के गंदी है और सरकार खाली वंदे भारत दौड़ा रही है। नागरिक उड्डयन मंत्री के पास करने को कोई काम नहीं है, प्राइवेट एयरलाइन डायनेमिक भाड़ा के नाम पर खूब चू-, खून चूसने लगी है। लगातार ये बीजेपी सरकार पर लगातार निशाना साधा जा रहा है और उनसे पूछा जा रहा है, सवाल पूछा जा रहा है जो कि बहुत ही वाजिब सवाल है, जो, अ, जिसको हम नकार नहीं सकते। ये बहुत ही गर्म मुद्दा है। और भारत कुल मीट निर्यात में तीसरा और बफेलो मीट निर्यात में दुनिया का पहला स्थान रखता है। भारत 70 से ज्यादा देशों को फ्रोजन मीट और फ्रेश चिल्ड मीट को एक्सपोर्ट करता है। इससे करीब सत्तानवे फीसदी हिस्सा फ्रोजन बफेलो मीट का होता है। भारत में कुल 72 बूचड़खाने हैं जिसे लाइसेंस प्राप्त है, जिसमें से अकेले यूपी में 38 बूचड़खाने हैं। यूपी जहां पर बाबा की सरकार है, अकेले यूपी में 38 बूचड़खाने हैं, जिसमें से 4 बूचड़खाने ऐसे हैं जिसे सरकार खुद चलाती है। मुख्तर लिखते हैं, भारतीय जनता पार्टी से जुड़े एससी, एसटी, ओबीसी कोई भी हो, एससी, एसटी, ओबीसी के लिए काम नहीं करेंगे, वह टीम के लिए काम करेंगे। सब जानते हैं यह कभी दलित आदिवासी के हितों की रक्षा कर नहीं करेंगे, यह कभी संविधान के लिए नहीं बोलेंगे। इनको अपनी कुर्सी और गुलामी से मतलब होता है हमेशा। और ये जो है एक बड़ा गुस्सा बना रहता है, क्योंकि बीजेपी जिस एजेंडे के साथ चलती है वहां पर किसी की नहीं चलती, चाहे वो कोई भी सीएम बन जाए, पीएम बन जाए, राष्ट्रपति बन जाए, चलती वही एजेंडे के साथ है। उन्हें करना वही होता है जो ऊपर के आला कमान आदेश देते हैं, उतना ही किया जाता है। राहुल परमार लिखते हैं, सर अभी अभी एक नगर निगम कर्मचारी बता रहा था, लोगों के आंसू नहीं रुक रहे हैं, सब गरीब हैं, और कहता है एक गरीब से ही गरीब की दुकान तुड़वा रहे हैं, बड़ा दुख हो रहा है और रोने लगा ये नगर निगम कर्मचारी। हमने आपको बताया था कि वहां के नगर निगम कर्मचारी जो हैं वो दुख महसूस कर रहे हैं क्योंकि एक गरीब से दूसरे गरीब का घर उजड़वाया जा रहा है। छोटू लिखते हैं, इनकी बस चले तो हर छोटे व्यवसाय का दुकान बंद करवा सकते हैं, क्योंकि फायदा तो कुछ बड़े उद्योगपतियों का कराना है ना। छोटे-छोटे व्यापारी से इन्हें कोई चंदा तो मिलता है नहीं, क्या करेंगे, अब जो चंदा देगा उसी का बंदा काम करेगा। इसी तरीके की तमाम प्रतिक्रियाएं हैं और बीजेपी सरकार पर सवाल उठ रहा है। मेरा भी एक सवाल है, हिंदू राष्ट्र की मांग की जा रही है, शाकाहार बनाने की बात कर रही की जा रही है। टीवी चैनल पर बैठ के बीजेपी के प्रवक्ता बताते हैं कि मांसाहार के नुकसान क्या है, कितनी गंदगी है, कितने जो है आ, गंदगी फैलती है, इस खाने से जो है बदबू आते हैं। तो उन्हीं से एक मेरा सलाह है कि पाँच किलो राशन जो दिए जाते हैं उसमें प्रोटीन वर्धक काजू, बादाम, पिस्ता और ये सारी जो प्रोटीन वाली चीजें आती हैं वो गरीबों में पाँच पाँच किलो ये भी बंटवा दें। देखिएगा सारे गरीब जो हैं वो आ, कहीं ना कहीं आपकी बात सुनने लग जाएंगे, क्योंकि भूखे पेट तो मरेंगे नहीं। बीमारियां जब होती है तो प्रोटीन की जरूरत होती है और ये प्रोटीन जो है कम पैसों में मांसाहार से ही उपलब्ध हो पाता है। और तम ज़्यादातर लोग जो है मांसाहार से प्रोटीन लेते हैं क्योंकि उनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो काजू, बादाम, पिस्ता और तमाम चीज़ें खरीद सके। तो सरकार को अगर शाकाहार बनाना है, भारत को हिंदू राष्ट्र बनाना है, सभी को शाकाहारी भोजन खिलाना है, बदबू वाले भोजन नहीं देने हैं, तो आप ही एक पहल कीजिए कि पाँच किलो राशन के साथ तमाम ये प्रोटीन वाली जो चीज़ें हैं वो बंटवा दीजिए। कहीं ना कहीं जनता आपको सुनना शुरू कर देगी। उन्हें भी ज़रूरत है कि कोई हर कोई अच्छा खाना खाना चाहता है, तो ये पहल आप ही कर दीजिए। आप ही की सरकार में हो तो ज़्यादा अच्छी बात होगी, लोग आपकी सराहना करेंगे। बाकी पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।